मीन राशी आपको सबसे ज़़ा अपने यार मित्रों से साफधान रहना चाहिए आपका वेर्थ का समय बरबाद करते हैं आपके फ्रेंड्स, आपकी सोसाइटी, आपकी कमपनी, आपसे बड़े जो अगरज ब्रहता है, पहन है या आपकी जो सोसाइटी है, मेन राशी वालों के लिए, आपके लिए ये सब नुकसान का सौधा होते हैं, आपको कोई ना कोई नुकसान अवश्यपन जाते हैं तो यार मित्रों से आप साफधान रहे हैं नमशकार आज मीन राशी वालों के लिए नमबर के महिने में होने वाले गोचरी इस्थिती के बारे में बात करेंगा और क्या कुछ प्रभाव रहेगा उस विशे में चर्चा कर लेते हैं सबसे पहले तो अच्छी खबर ये है कि बुद्ध और शुक्र महराज का राशी प्रिवर्तन हो जाएगा दो नमबर को शुक्र जो है वो बुद्ध की राशी करने राशी में आ जाएंगे और वहीं पर बुद्ध महराज पहले से ही तुला राशी में है आठ तारीक तक ये रहने वाला है ये तरह से आपके लिए विपरीत राश्योग बनाएगा अन्मिता बुद्ध की पोजिशन जो तुला राशी में थी काफ़े दिक्कत है आपको यहाँ पर खड़ी कर सकती थी नवंबर के महिने में क्योंकि बुद्ध आपकी जर्म कुड़ने के साबसे एक तो मारक होते हैं और दूसरा बाधक भी होते हैं बाधक का मतलब है जब इनकी दशांतर दशाएगी या कोई और इवेंट होगा जब जब बुद्ध इनवाल रहेगा तो आपके कामों में बुद्ध महराज रुकावटे डाल देते हैं परंतु वरतमान में जैसे ही शुक्र महराज इनकी राश्री में आ जाएंगे और शुक्र आपकी जर्म कुड़ने के साबसे अश्टमस्तान के स्वामी होते हैं तो अश्टम स्थान के स्वामी के सब्तम स्थान में जाना और सब्तम का अश्टम में जाना एक तरह से विपरीत राजयोग का निर्माण करता है एक दूसरे के दुश प्रभावों को काड़ देता है तो इसलिए अब आपको जो है दामपक्ते सुख इस महीने रहने वाला है और खास दोर पर ससुराल पक्ष से लाब की परिस्तित अमनेगी जो लोग इंशूरंस से जुड़े हैं जो लोग लाइसी के शतर से जुड़े हैं जो लोग बैंकिंग फाइनेंस के काम से जुड़े हुए हैं उनको इन दिनों में काफी अच्छा लाब प्राप्त करने के अबसर यहां पर प्राप्त होते वे नजर आ रहे हैं शनी मारगी हो गए है आपके इसलिए तो मैंने आपको कहा है कि आपको अपने अभी वर्तमान में यारमित्रों से, अपनी कंपनी से अपनी सोसाइटी से, जिनके साथ आप घुलते मिलते हैं उनसे साफधान रहना है, वो आपका समय बरबाद करते हैं और आपके लिए कोई ना कोई परिशानी का कारण हमेशा बनते रहते हैं इस महिने आप देखेगा आपको कहीं न कहीं कोई अम्यूजमेंट पार्क थेटर में, कहीं ऐसी जगाँ पे अमोध प्रमोध होता है, जहां खुशी का बातावन रहता है ऐसी जगाँ में जाने का अफसर मिलेगा अच्छी परिस्तिती हैं शुकर महराज की सब्तमस्तान में, धनस्तान में देवगुरु ब्रहस्पती भी मारगी राहू के दुश्परभाव से दूर हो गए है तो अभी धन समंदी मामलों में किसी के उपर आश्रित रहने वाली जो दिक्कते थी, वो मीन राश्यवालों के लिए खतम हो जाएगा उसके लावा जो बैंकिंग शत्र से जुड़े जो लोग होंगे, उसके लावा फाइनस डिपार्टमेंट से जो लोग जुड़े है जिनका कोई न कोई वित्त समंदी कारे है पैसों का काम करते हैं, उनके लिए बहुत खुश खबरी वाली जो ये समय रहने वाला है दीपा वाली तक आते आते आप खुद महसूस करेंगे कि आपके जो है, वो फाइनसेज मैटर्ज में आप धनसबंदी मामलों में बहुत आगे बढ़ गए हैं और आपकी जो चिंताए है वो दूर होती भी नजर आएंगी घर परिवार कुटुम की जो परिस्तेतिया है वो अच्छी रहने वाली है यह अच्छा आपके लिए वातवन यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है राहू लगन में बैट गए हैं तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखे जो लोग बालक हैं, जो कम उमर के हैं उनके पेट में वर्तमान गोचर में राहू के कीड़े हो सकते हैं मतलब वाम्स की जो है वो आपके कहीं न कहीं स्टमक में वाम्स की विज़ा से कोई न कोई दिक्कते या परिशानी इस गोचर में देखने को मिलेगी 17 नमबर तक विशेश तोर पर जो है वो ध्यान रखे आपका घर का कोई सोना घूम हो सकता है जी हाँ गोल्ड का नुकसान हो सकता है उसके लावा जो आप्टीशन्स हैं जो आँखों के चश्में बनाते हैं या आपका खुद का चश्मा भी कहीं तूर जाए आँखों में कोई प्रॉलम्स हो जाए opticians का थोड़ा बहुत दिक्कते दिखाई दे रही है और doctors को खास तोर पर साफधान रहना है सूरे जो है वो अश्टम भाव में नीच स्थान में गया है तो जो doctors है जो traditional medicine में deal करते हैं या जो आजकल की दुवाईया है उन में जो deal करते हैं उनको कही न कहीं साफधानी इस महीने 17 नमंबर तक बरतनी चाहिए नी तो यहाँ पर उनको थोड़ा नुकसान देखने को मिल सकता है गोल्ड का नुकसान मैंने पताया उसके लावा जो घर में आपके जो time के instruments हैं जो समय दर्शाते हैं जिसे घड़ी है या फोन है आपका उसमें भी कोई न कोई दिक्कते इस गोचर में सूरे के हाँ पर दिखाई दे रही हैं उसके लावा जो लोग लाइजनिंग का काम करते हैं जो government department में कोई लोगों का काम निकालते हैं लाइजन करते हैं तो 17 नमंबर तक थोड़ा सा आप शानती बनाये रखे क्योंकि यहाँ पर आपके काम बनते वह नहीं नजर आएंगे दिक्कते परिशानी आपको जहनने को मिल सकती है सरकार की तरफ से कोई दंग या टेक्सिज हो गया या कोई और किसी भी तरह की परिशानी इस गोचर में आपको देखने को मिल सकती है परंतु जो बुद और शुक्र का गोचर आपस में स्थान प्रिवंतर की वज़े से हुआ है ये बहुत अच्छी खबर आपको लेकर क्याएगा सुक्स्मिर्दी घर में जो लेडीज हैं उनके मातरवन रहने वाला है दामपत्य सुक में भी जो है मधूरता है आपको देखने को मिलेगी रोमांस बढ़ेगा प्रेम प्यार बढ़ेगा पार्टनर के साथ भी समन्दों में जो है वो इस समय आपका काम बनता है वो नजर आएगा बुद्ग्रह जो बाधग के रूप में काम करते हैं वरतमान में जैसे ही शुक्र महराज इनकी राशी में आ गए है तो अब ये भी इनका जो दोश है जो इनका अवगोण है उसको ये काट देंगे तो ये विपरित राजोग की परिस्तितियां बुद्ध और शुक्र की वज़े से भी आपको होने वाली है और उसके लावा अगर आप लोग जो है वो शिव की राधना करते हैं पंचम भाव को सुद्रेड करते हैं पंचम भाव हमारी मती होती है हमारी डिस्पोजिशन होता है हमारी सोच होती है हमारी सिद्धी का सान होता है कोई भी काम करते हैं अभिष्ट की सिद्धी हो जाती है. तो शिव अराधना में आप अराधना करते हैं महादेव की, तो आपके लिए ज़लदी से जलदी सिद्ध होते ही, नजर आएगे. इस तरह की परिस्तियाद मीनराशी वालूं के लिए नवंबर के महिने में बनी हुई लॉंग टर्म में जो आप प्रोजेक्ट्स को अगर लेना चाह रहे हैं, तो लंबे कारियों को, या लंबे प्रोजेक्ट्स को इसमय अगर आप लेते हैं, आत में, तो आपके वो कामसेद होते में नज़र आएंगे. इन्वेस्ट्मेंट आपकी बहुत पॉजिटिव अच्छे कारियों में आपे होने वाली है, चाह आप अग्रिकल्चर के क्षेतर में उस इन्वेस्ट्मेंट को करें, चाह रियल इस्टेट में उसको करें, चाह कोई भी आप भूमी मकान वहान गाड़ी के क्षेतरों में अग जान दे इस महीने 17 नमंबर तक सूना गुम होने की या सूने की तरफ से कोई ना कोई गोल्ड की तरफ से कोई ना कोई आपको परिशानी देखने को मिल सकती है तो ये था मीन राशी वालों के लिए नमंबर के महीने का गोचर और उस पर छोटा सा वीडियो उमीद करता हम वीडियो को अच्छा लगा होगा